खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और एबिपी न्यूस को सब्सक्राइब कीज़ें हमारी पार्टी का नागरिक्ता संसोधन वीधियक के बारे में ये कहना है कि केंद्र सरकार दुआरा काफी जल्द बाजी में वे काफी अपरिपक्व तरीके से लाया गया नागरिक्ता संसोधन वीधियक ये पूरे तोर से बिभाजनकारी वे असविधानिक वीधियक है अर्थात इस वीधियक के जरिये इनका धर्म के आधार पर नागरिक्ता एवम नागरिकों में धर्म के आधार पर भेद भावादी पैदा करना ये परम पूजे बाबा साथ डॉक्टर भीमराव अमेदगर के मानपता वादी अवम धर्म निर्पेक्ष सविधान की मनसा वे बुनियादी धांचे के एकदम विरूद कदम है इसलिए बीएसपी इस बिल के वर्तमान सरूप से बिलकुल भी सैमत नहीं है इसके साथ ही केंद्र सरकार दुवारा नोट बंदी इससे पहले नोट बंदी वे जीएसटी आदी की तरह ही इस जो पहले ये बिल्लाए थे काफी अपरिपक तरीके से और काफी जल्दबाजी में तो इसके साथ ही केंद्र सरकार दुवारा नोट बंदी वे जीएसटी आदी की तरह ही इस असविधानिक वे अपरिपक तरीके से लाए गए संसोधन विध्यक को ये जो नागरिक्ता संसोधन विध्यक को इस देश पर जवर्दस्ती थोपने की बजाए तो इस पर केंद्र सरकार को पुनर विचार करना चाहिए और इसके भैतर विचार विमर्ज के लिए इसे संसद्य समिती के पास भीजना चाहिए ताकि ये विध्यक सविधानिक रूप में देश की जनता के सामने आ सके लेकिन इसके साथ ही यह मैं ये भी जरूर रिस्पस्ट कर देना चाहती हूँ कि यदि केंदर की सरकार देश वे जन हित में भारते सविधान के मताविक सई वे उचित फैंसले लेती हैं तो हमारी पार्टी फिर दलगत राजनिती से उपर उठकर केंदर सरकार का जरूर समर्थन करेगी और खासकर जम्मू कश्मीर के मामले में हमने धारा 370 को लेकर इसी सोच के अधार पर ही केंदर सरकार का समर्थन भी किया था और वैसे भी ये फैंसला हमारी पार्टी ने बाबा साथ डॉक्टर भीमराब अंबेटगर की सोच के अधार पर चलकर ही इसे भारते सविधान के हिसाब से ही अपने देश की एकताव अखंडता को ध्यान में रखकर ही लिया है जिसको लेकर खासकर कांग्रेस्पेन की सेयोगी पाठियां अब इसकी आड़ में हमारे विरुद्ध तो पूरे देश भर में जबरदस्ती मुसलमानों को खासकर मुसलमानों को गुम्रा करने में लगी हैं और जदी धारा 370 को लेकर हमारा नजरिया कुछ और होता तो फिर आज हमारी पाठिय केंद्र सरकार के लाए गए नागरिक्ता संसोद्यन विद्यक के विरोध में खुल कर खड़ी नहीं होती इसके साथ ही केंद्र सरकार दुवारा जहां तक SCST के आरक्षन को फिर से दस बर्स और बढ़ाने का स्वाल है तो इसका तो हमारी पाठिय स्वागत करती है लेकिन इसके साथ हमारी पाठिय केंद्र की सरकार से ये भी आगरे करती है अनुरोध करती है कि इन वर्गों का पिछले काफी बर्सों से आरक्षन का कोटा अधूरा पड़ा है अभी तक भी किसी भी राज्य में ना राज्य स्थर की नोक्रियों में ना केंद्र स्थर की नोक्रियों में इनका अरक्षन का कोटा पूरा नहीं वाधूरा पड़ा है तो ये जो इन्होंने फैंसला लिया है इसका तो हम स्वागत करते हैं लेकिन इसके साथ साथ तो केंदर की सरकार को ये भी चाहिए कि पूरे देश में विशेस अभ्यान के जरिये हैं तो केंदर सरकार की नोकरियों में और राज्यों की जो नोकरियों में जो इन वर्गों का आरक्षन का कोटा अधूरा पड़ा है तो उसे जल्दी से जल्दी पूरा कराएं और इतना ही नहीं तो पिछले कुछ वर्षों से मैं ये देख रही हूँ कि बड़े पैमाने पर चाहिए केंदर की सरकार हो या राज्यों की सरकार हो तो बड़े पैमाने पर ये अपने सरकारी कारिये प्राइवेट सेक्टर को दे रहे हैं जबकि प्राइवेट सेक्टर में इन वर्गों के लिए आरक्षन की ववस्ता उपलब्द नहीं है तो ऐसी स्तिती में केंदर की सरकार को चाहिए ऐसा कोई भी फैसला लेने से पहले प्राइवेट सेक्टर में इन के लिए आरक्षन की ववस्ता का जरूर परभंद करना चा तो हम किसी भी पार्टी की सरकार में हम लोग केंदर में शामिल नहीं हुए लेकिन हमने हमेशा कांग्रेस को भी और बीजेपी को भी यही काभार से समर्थन हम बीजेपी को तो समर्थन नहीं दे रहे हैं लेकिन हमने केंदर में कांग्रेस को समर्थन दिया था और उनको कहा था कि जो देश और जनित के मुद्दे हैं आप उनको ध्यान में रखकर काम करेंगे तो हम आपका समर्थन करेंगे नहीं तो हम आपका विरोध करेंगे यही बीजेपी के मामले में हमारा स्टेंड है जदी वो देश और जनित में जदी कोई भी वो फैसला लेते तो हम उसका जरूर समर्थन करेंगे और यदी वो ऐसा कोई फैसला लेते हैं किसी भी विधियक कियाड में जो सविधान के मंसा के बिलकुल विरोध हो या किसी मजहभ के किसी धर्म के मानने वाले लोगों के खिलाफ हो, या किसी जाती के खिलाफ हो या इससे देश में जो इससे ऐसा लगता है कि देश बट रहा है धर्म के अधार पर ऐसा कोई फैसला यदि केंदर की सरकार लेती है तो मैं समझते हैं कि हमारी पार्टी बिलकुल भी उसके पक्ष में नहीं रहेगी उसका डट कर विरोध करेगी इसलिए जो भी काम चाय के कांग्रेस ने सत्ता में रहते हुए किया हो यदि गलत कांग के हमने उनका भी विरोध किया और आज हम बीजेपी का भी विरोध कर रहे हैं इस विधियक को लेकर 370 वाले से हम लोग बिलकुल उनकी बाद से सहमत थे क्योंकि जो जमू कश्मीर है तो वो देश का अभिन अंग है और बाबसाब डॉक्टर अमबेटगर ने अपने जीते जी जब ये 370 वाली धारा के बात आई तो बाबसाब डॉक्टर अमबेटगर ने कांग्रेस को लग माना जाएं और इनी की वज़े से कांग्रेस और पंडित नहरू की वज़े से ही तो जम्मू कश्मिर में पिछले काफी बर्सों से बड़े पहमाने पर वहां पर लोग मारे जा चुके हैं आतंगवादी गतिविदियों की वज़े से तो मैं समझती हूं कि यदि सुरू म केंद्र जदी सुरू में कांग्रेस पार्टी और पंडित नहरू यह सई फैसला ले लेते और बाबस आप डॉक्टर के अंबेडगर की बात मान लेते तो शायद जे अंके का इतना बुरा हाल नहीं हो था कहने का तात्प्रह यह है कि चाहें कांग्रेस है चाहें बीजेपी या अदने और कोई पार्टी है चाह वो केंद्र की सरकार का मामला राजे सरकार के मामला है यदि वो देश और जन्हित में सही फैसला लेते हैं धर्म निर्पेक्स्ता के अधार पर लेते हैं सभी जातियों का सम्मान करते हैं सभी धर्मों का सम्मान करते हैं और उसके बीच सद्रेइपन की सद Bluetooth का घो जै Cup कर दोन की सित्वीक दोलएं कंद। से ही unde हूब यह चारा है उनकेा में अध्यद्य नहीं किया। इसलिए केंदर की सरकार को ये चाहिए कि इसको संसत में लाने की बजाए पहले पारलेमेंटरी कमेटी को भेजें दोनों हाउस के जो विभिन पाथियों के नेता है वो उसमें बैठें इसके उपर विचार विमर्स करें और सहित और जब के विचार विमर्स करके देश और जन इस समद्ध में तो आप लोगों के माध्यम से मैंने पूरे देश वास्यों के सामने रखिया धन्यवाद